Hello friends, 90 word per minute editorial dictation start होगी फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। क्या भारतीय राज्य सत्ता विफल हो चुकी है? पत्रिका इंडिया टुडे का ऐसा ही मानना है, लेकिन मैं इसका खंडन करना चाहूँगा, क्योंकि अगर ऐसा होता तो वह पत्रिका कवर पर इस अर्थ का शीर्षक नहीं लगा पाती। जब तक किसी राष्ट्र का मीडिया, सिविल सोसाइटी और अकेला व्यक्ति भी बुरी खबर देने, शक्तिशाली शासक को आईना दिखाने स्वतंत्र है, तब तक हमें विफल राज्य नहीं मान सकते। तब हम क्या हैं? हम पिटे हुए, कराहते, हताश, भ्रमित, अस्त व्यस्त, कमज़ोर नेतृत्व वाले, बर्बादी की कगार पर खड़े हैं, लेकिन जवाब खोज रहे हैं। यह विशेषण ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अर्थशास्त्री लॉन्ट प्रिटशेट ने दिए हैं। 2009 में प्रस्तुत शोध पत्र में उन्होंने यह लिखा था, जिसका शीर्षक था, भारत आधुनिकीकरण के चार लेन वाले हाईवे पर लड़खड़ाता देश। वर्ष 2009 से 2014 के बीच भटकी हुई यूपीए टू के राज में शासन का स्तर बुरी तरह गिर गया था। लड़खड़ाती राज्य सत्ता का फ़ायदा उठाते हुए नरेंद्र मोदी ने न्यूनतम सरकार, अधिकतम शासन के वादे किए। लोगों ने उन पर यकीन कर लिया। उन्होंने जिस न्यू इंडिया का वादा किया था, उसमें भी अनिश्चितता, दुविधा की हद हो गई। सात वर्षों तक आर्थिक गतिरोध कायम रहा और उन पर मतदाताओं का भरोसा तब तक बना रहा जब तक वायरस दोबारा नहीं आया, जिसने असलियत को उजागर कर दिया कि मोदी के सात साल के राज में भारत एक शिथिल तो क्या एक लड़खड़ाती राज्य सत्ता वाला देश है। राज्य सत्ता, शीर्ष नेतृत्व, नौकरशाही और।
वैज्ञानिक प्रतिष्ठान समेत तमाम संस्थाएँ आज या तो काम के मोर्चे से गायब हैं या लीपापोती में और किसी तरह अपनी छवि चमकाने में लगे हैं। हर नेता की अपनी ब्रांड छवि होती है। मोदी की ब्रांड छवि में प्रशासनिक क्षमता, जनकल्याण योजनाओं को कुशलता से लागू करना भी शामिल है। इसकी मिसाल हम सात साल में देख चुके हैं, खासकर गरीब आबादी को लाभ पहुंचाने और इंफ्रास्ट्रक्चर के मामलों में। लेकिन बुनियादी शासन की नींव को मजबूत करने का काम नहीं किया गया। संस्थाओं और केंद्रीय मंत्रिमंडल को कमजोर किया गया। यदि यह सामान्य मंत्रिमंडलीय संस्था की तरह काम करता तो कुशल मंत्रियों को संकट से मुकाबले की जिम्मेदारियां देते। जो जिम्मेदारी नहीं निभा पाते उन्हें बाहर करते। राजनीति को तरजीह नहीं दी जाती। उन्नीस सौ बासठ में पराजय के बाद नेहरू ने रक्षा मंत्री वी के कृष्ण मेनन को बर्खास्त कर दिया था और उनकी जगह यशवंतराव चव्हाण को लाए थे। लाल बहादुर शास्त्री को नेहरू से विरासत में खाद्य संकट मिला। मुकाबले के लिए उन्होंने सी सुब्रमण्यम को कृषि मंत्री नियुक्त किया। उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव ने एक अराजनीतिक मनमोहन सिंह को वित्त मंत्रालय की जिम्मेदारी सौंप दी थी। यह सब बताने का अर्थ यह है कि व्यक्तियों का महत्व नहीं है, मुद्दों का है। इसलिए हम उन अहम मुद्दों की सूची बनाएं जिन्होंने सख्त फैसलों को मुमकिन बनाया। ईमानदारी से यह कबूल किया गया कि गलती हुई है। शीर्ष नेतृत्व को सुरक्षा में डालने का दबाव नहीं था।
एक नेता को सारा श्रेय देने की मजबूरी नहीं थी। इन अवसरों पर चापलूसी की शक्तिशाली प्रवृत्ति हावी नहीं थी। तब ट्विटर वगैरह नहीं थे। लेकिन इंदिरा गांधी के राज में हमने अविश्वसनीय चाटुकारिता के दौर भी देखे। मंत्री बेदाग छूट रहे हैं और प्रधानमंत्री ने जिस तरह कदम पीछे खींच लिए हैं, उनसे संकट गंभीर होता जा रहा है। सामूहिक इनकार व सच कहने से तमाम संस्थाओं के परहेज के कारण ही इस अकल्पनीय संकट का पहाड़ टूट पड़ा है। यह वक्त विनम्रता दिखाने का है, तभी व्यापक राष्ट्रीय सद्भाव और एकजुटता स्थापित हो सकती है। पैरा। ध्यान दैनिक जीवन से कोई भिन्न घटना नहीं है। ध्यान का अर्थ यह नहीं है कि आप एक कोने में जाकर बैठ जाएं, दस मिनट ध्यान करें और बाहर आकर कसाई बन जाएं। लाक्षणिक रूप से भी और वास्तव में भी। और यह ध्यान हर जगह और हर समय हो सकता है। जब आप किसी बस में बैठे हों या टहल रहे हों या जब आप पक्षियों के कलरव गान को सुन रहे हों व जब आप अपनी पत्नी या अपने बच्चे के चेहरे को देख रहे हों। जब आप स्वयं का निरीक्षण करते हुए अपने बारे में सीखते हैं, अर्थात किस तरह आप खाते-पीते हैं, किस ढंग से आप चलते-फिरते हैं, क्या बातचीत और गपशप करते हैं, आपका ईर्ष्या करना, नफरत करना। जब आप अपने भीतर और बाहर की इन चीज़ों के प्रति सजग और सचेत होते हैं, बिना किसी काट-छांट के, तो यह ध्यान का ही अंग है। अगर आप सोच-समझकर ध्यान करना आरंभ करते हैं तो यह ध्यान नहीं है। इसी तरह अगर आप अच्छा बनना आरंभ करते हैं तो आपमें अच्छाई का प्रस्फुटन कभी नहीं हो पाएगा। अगर आप विनम्रता का विकास करते हैं तो यह विदा हो जाती है।
ध्यान तो एक बयार है जो आपकी खिड़की खुली रहने पर अनायास भीतर प्रवेश कर जाती है, लेकिन अगर आप जानबूझकर खिड़की खुली रखते हैं और आग्रहपूर्वक इसे आमंत्रित करते हैं तो इसका कभी आगमन नहीं होगा। ध्यान करने के उद्देश्य से अगर आप जानबूझकर एक विशेष भावदशा या शारीरिक मुद्रा धारण कर लेते हैं तो यह मन का ही एक खेल और खिलौना बन जाता है। ध्यान वस्तुतः जीवन से कुछ अलग नहीं है। यह जीवन का ही सार है, प्रतिदिन के जीवन का निचोड़ है। ध्यान जीवन का यह समस्त रूप है, इसका एक खंड मात्र नहीं। ऐसा ध्यान आपको जीवन की समग्रता के प्रति उन्मुख कर देता है। स्टॉप।